मित्रों, हमारे शास्त्रों में मंत्र विधि को सर्वोपरि माना गया है। ऋषियों और मनीषियों ने मंत्र साधना की विस्तृत व्याख्या संहिताओं में की है, लेकिन बीजाक्षरों की महत्ता और उनके चमत्कार पर कोई विशेष ग्रंथ नहीं है। हालांकि विभिन्न संहिताओं में उनके महत्व का उल्लेख मिलता है। आज मैंने आपको बीजाक्षरों के चमत्कारों पर आधारित एक वीडियो प्रस्तुत किया है, जो इन शक्तिशाली बीजाक्षरों के प्रभाव और लाभों को समझने में आपकी मदद करेगा। यहाँ मैंने मुख्य रूप से 9 बीजाक्षरों की चर्चा की है, जिनका साधना में सही तरीके से उपयोग चमत्कारिक परिणाम दे सकता है। आइए जानते हैं इन बीजाक्षरों के अद्भुत चमत्कार। पहला, एम बीजाक्षर। एम बीज मंत्र विद्या, कला और ज्ञान की देवी मां सरस्वती का बीज मंत्र है। इसे वाक बीज भी कहा जाता है। एम बीज मंत्र का जाप करने से बुद्धि, ज्ञान, कला कौशल और वाक शक्ति में वृद्धि होती है। यदि कोई निम्न रक्तचाप यानी लो ब्लड प्रेशर से परेशान है तो प्रतिदिन 100 बार ऐ का उच्चारण करने से रक्तचाप में सुधार होता है। जो बच्चे या व्यक्ति बोलने में हकलाते हैं, वे अगर 30 मिनट प्रतिदिन ऐ बीजाक्षर का जप करें तो एक माह में उनकी हकलाहट समाप्त हो जाती है। इस मंत्र के अनेकों लाभ है, लेकिन आपको इसके विशेष लाभ को बताते हैं। दूसरा, बम बीजाक्षर। बम बीज मंत्र भगवान शिव का है। मान्यता है कि बम शब्द प्रणव का ही एक सरल रूप है। भगवान शंकर को प्रसन्न करने के लिए इसका उच्चारण किया जाता है। खास तौर पर कावड़ यात्रा के दौरान शिवभक्त बम बम भोले के जयकारे लगाते हुए अपनी यात्रा पूरी करते हैं। अगर व्यक्ति गठिया के रोग से परेशान है, विस्तार पर लेटा है, अगर कोई व्यक्ति शिवरात्रि के दिन भगवान शिव के बीज मंत्र ओम बम बम का 1.25 लाख जप कर लेता है, वह व्यक्ति एक ही दिन में बिस्तर से उठकर चलने लगता है। इस मंत्र में बहुत शक्ति है। सुबह और शाम को 30-30 मिनट ओम बम बम का जप करने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। डायबिटीज के मरीज अगर प्रतिदिन 1008 बार बम का जप करें तो इस बीमारी में अद्भुत लाभ होता है। यदि किसी को प्रमोशन नहीं मिल रहा हो या अच्छी नौकरी की तलाश कर रहे हो तो बम बीजाक्षर का 1008 बार जप करें। यदि समय न मिले तो प्रत्येक बुधवार को पारद गणपति के समक्ष नवग्रह स्थापित कर बम ब्रीम बूम का जप करें। तीसरा, भम बीजाक्षर। यह देवी भद्रकाली का बीज मंत्र है। इसके जप से देवी प्रसन्न होकर दुख और दरिद्रता का नाश करती हैं।
यदि कोई शत्रु से परेशान है तो ओम हुम भम भद्रकाली नमः का जप करें, इससे शत्रु परास्त हो जाते हैं। हल्दी, आम और मेहंदी के बीजों को गौमूत्र में मिलाकर भम बीज मंत्र से अभिमंत्रित कर लगाने से कुष्ठ रोग में लाभ मिलता है। चौथा, धम बीजाक्षर। जिनकी कुंडली में सूर्य कमजोर है उन्हें प्रातःकाल 1008 बार धम बीजाक्षर का जप करना चाहिए, इससे सूर्य जनित समस्याएं दूर होती हैं। पांचवा, खम बीजाक्षर। शनि ग्रह से पीड़ित जातकों को 44 दिन तक प्रतिदिन 10,000 बार खम बीजाक्षर का जप करना चाहिए। इसके जप से जीवन में आ रही रुकावटें दूर हो जाती हैं। छठा, लम बीजाक्षर। यदि जीवन में कोई भी लक्ष्य प्राप्त करने में बाधाएं आ रही हों तो लम बीजाक्षर का 108 बार प्रतिदिन उच्चारण करें। यह beej mantra सफलता की ओर मार्ग प्रशस्त करता है। सातवां, रम बीजाक्षर। रम beej mantra गुरु मंत्र का बीज है। ऐसा माना जाता है कि रम beej mantra का जाप करने से मणिपुर चक्र विकसित होता है। मणिपुर चक्र जब शुद्ध होता है तो स्वाधिष्ठान और मूलाधार चक्र भी अपने आप विकसित होने लगते हैं। माइग्रेन या सिर से संबंधित समस्याओं के लिए सूर्योदय के समय 1008 बार रम बीजाक्षर का जप करें, इससे सिरदर्द में तुरंत राहत मिलती है। आठवां, थम बीजाक्षर। उच्च और निम्न दोनों तरह के रक्तचाप यानी ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने के लिए दिन के किसी भी एक प्रहर में 108 बार थय बीजाक्षर का जप करें। नवम, यम बीजाक्षर। यह वायु का beej mantra है। वायु का काम अवयवों को स्थापित करना होता है। यम हृदय चक्र का बीज मंत्र भी है। यह चक्र वायु तत्व का प्रतिनिधित्व करता है। इस चक्र पर ध्यान केंद्रित करते हुए यम का जाप करने से हृदय चक्र खोलने में मदद मिलती है। कानूनी विवादों में फंसे व्यक्तियों को कोर्ट जाने से पहले काले या नीले वस्त्र धारण कर ओम यम बीजाक्षर का 11,000 बार जप करना चाहिए। ऐसा करने से जल्द ही न्यायपूर्ण फैसला प्राप्त होता है। इन बीजाक्षरों का सही विधि से जप करने पर जीवन में आने वाली बाधाएं, शारीरिक कष्ट और मानसिक परेशानियां दूर हो सकती हैं। बीजाक्षरों की साधना का यह प्राचीन विज्ञान आज भी उतना ही प्रासंगिक और शक्तिशाली है जितना हमारे ऋषि मुनियों के समय था।